अगर वो बहुत सालों बात आपके सामने आया तो आप क्या करोगे हलो फ्रेंड्स आज के हमारी मुवी इन्वीडेशन इट वरजन ट्वेंटीन की इस स्टोरी आयन पर बेस्ट एक कोरियन मुवी है इस मुवी के बारे में जाता वताना एक स्पोयलर हो जाएगा तो डारेक्ली वीडियो को शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारे में कैरेक्टर को जिसका नाम हम वॉल्टर रखेंगे उसे एक कॉल आता है इस कॉल से में पता चलता है कि उसके घर पर कोई तीन दिरों में आने वाला है इस कॉल की वज़े से वह बहुत इडिस्टब था आज रात उसे सही से नीन भी नहीं आई जिसका कॉल आया था उसे वॉल्टर को छोड़े 17 साल हो चुके है हर दिन वॉल्टर ने गिना है वॉल्टर जहाँ पर रहता है वही पर एक मास्टर भी रहता है उससे अब नीन आ नहीं रही थी तो उन मास्टर के पास उचला गया उन्हें वो कुछ बनाने के लिए कहता है मास्टर कहते है कि बनाने में ज़रा देर लगेगी पर टाइम में वो कर पाएंगे यहाँ पर मास्टर को भी पता था कि वो आ रही है, Walter से जो मिलने वाली है, उसका नाम हम Skyler रखेंगे, तीन दोनों में Skyler आएगी, तो सारे घर की साफ सबे Walter करता है, उसके साथ जब Skyler थी, तो जैसा घर था, उसी तरीके से फिर से recreate करना चारता है, वो Master के पास आया, उसने कहा, यहाँ पर एक painting थी, मैंने तु के रास्ते सब कुछ देखर Walter को फिर से Skyler की याद आती है, उसे याद आता है, जब वो एक साथ थे, तो हमेशा यहाँ आया करते थे, आर्टिस्ट के पास जिस painting को लेने के लिए जा रहा है, वो painting भी उसने Skyler के साथ, खुद paint होए देखी थे, और Walter आर्टिस्ट के पास आय उसे कैता है कि आपके पास वो painting है, आर्टिस्ट पुछता है तुम्हें क्यूँ चाहिए, क्या वो वापस आ रही है, Walter कहता है कि हाँ, आर्टिस्ट कुछते है कि तुम उससे चाहते क्या हो, वो वोडर कहता है, मुझे उससे कुछ questions पुछने है, आर्टिस्ट कहते है कि इस सीन में हम एक लड़के को स्वाड फाइट की कॉमपिडिशन में देखते हैं उसके साथ उसकी मदर भी है इस लड़के की मदर ही हमारी स्काइलर रेड़ी होकर नीचे जाकर ड्रंक होने वाली थी यह उसके बटे को पसंद ने आया उसके बेटे का नाम हम फ्लीन रखेंगे स्काइलर कहती है कि मैं बहुत सालों बाद इस टाउन में वापस आई हूँ मुझे अच्छा दीखना है थोड़ी दिर में फ्लीन भी नीचे आ गया स्काइलर से बुछता है कि हम यह सब अफोर्ड के से कर सकते हमारे पास तो बहुत ही अच्छे बिजनेसमैन थे फ्लीन बोचता है कि अगर उनके पास इतने पैसे थे तो हम यहाँ वाग क्यों भटकते रहते हैं स्काइलर इस बात को एक्स्पेंड नहीं कर सकते हैं उसने कुछ तो बहुत ही बुरा किया है नेकसिन में देखते हैं वाल्टर सब उसक कुछ भी पता नहीं था फ्लीन कहता है कि मैं आपके ब्रेदर का बेटा हूँ यानि कि वाल्टर उसका अंकल है वाल्टर ने फ्लीन को कहा कि अगर तुम यहाँ अपने फार्दर को ढूंड रहे हो तो उनकी डेद तीन साल पहले ही हो चुकी है फ्लीन को इसके बारे में पत यहीं पास फ्लीन ने एक वोतन स्वाड देखें वाल्टर ने n्यूटिस करता है और कहता है मुझे बहुत साल ओचुके और वाल्टर उससे ये अच्छा इसके बाद वाल्टर उससे पुछता है तुम यहां आए क्यू हो Canadian my friends में herrawn देताँ और युग इन पड़े थे बिलेटरस वॉल्टर ने पड़े नहीं फ्लीम कहता है मैं और मेरी मद हम अलग-अलग कंट्रि में घूमती रहे हैं एक जगा पर हम रुके नहीं एक स्टेबल लाइफ हमने जी नहीं हमारे पास पैसे नहीं थे तो अलग-अलग जगा पर हमें रहना पड़ा, वो चाहता है वो एक stable जिंदगी जी है, इसी शहर में, इसी घर में हो रहना चाहता है, व ओल्टर से कहता है, अब तुम्हें इस घर से चले जाओ, वाल्र केता है, कि मैं मेरे ही घर से क्यों चला जाओंगा, फ्लिन गहता है तुम्हारी वज़े से मेरी और मेरी मदर का यहाल हुआ है अब तुम्हें चले जाना चाहिए मुझे एक stable life जीनी है इनकी मेटिंग यही खतम होगे इसके बाद फ्लिन फिर से होटेल में आया स्काइलर उसे पूछती है तुम कहा गए थे तो कहता है कि मैं यही खुम रहा था वो यहाँ स्काइलर को बता लेता है कि उसे एक stable life चाहिए और वो यहाँ वाग घुमना नहीं चाहता अगले दिन जब सुबा हुए तब आर्टिस ने वॉल्टर को पेंटिंग भीज दी थे यह वही पेंटिंग है इसके बारे में आर्टिस ने कहा कि मैंने जला दी थे इस पेंटिंग के साथ उसने एक लेटर भी लिका है इसमें आर्टिस लिखता है कि जो भी questions के तुम answer चाहते हो I hope तुमें वो answer मिल जाए इसके बाद वॉल्टर एक जगा पर क्रॉक करी लेने के जैसे कि मैं पता है जब स्काइलर उसे छोड़ कर गई थे तो जीस तरीके का घर था उसी टाइप के घर को recreate करना जाता है अब स्काइलर से मिलनी की रात आ चुकी है वाल्टर रेडी हो जाता है उसने नोटिस किया कि जीस तरीके से ओगर चोड़ कर गई थे अवे भी उसी देखती है जैसे बहुत ही ब्यूटिफुल है यहाँ वर हो इस पेंटिंग के बारे में भूल चुकी थे वो बहुशते है क्या कल मेरा बेटा यहां आया था वाल्टर कहता है कि हाँ वह फ्लिन की मदर ही है तो उसके बारे में उसे सब कुछ पता होता है अब हमें पनेगी फॉटर हमसे कहता है कि मेरा और में हम दोनों बहुत भॉइवाइव कर का लाम सिर्ञ अच्छा लगता था अलग अलग प्रैसे पर जाना अच्छा लगता कि शाहत इसी हुजे से Skyler ने मुझे धुका दिया Frank ने Walter को कहा था Skyler सिर्फ उसकी एक friend है उसी वज़े से Walter ने Skyler को अप्रोच किया था Skyler और उसमें फिर एक अच्छी सी relationship डेवलोप होई Finally Walter ने Skyler को उसे शादी करने के लिए पूछ लिया उन दिनों Skyler हमेशा वॉक करने के लिए इविनिंग में जाया करती थी वो कहा जाती थी इसके बारे में Walter ने कभी उससे पूछा नहीं था एक दिन Walter जब Frank के पास आया तब वही उसने Skyler की इनर्वेर देखे उसे पता चल गया Skyler और उसके ब्रेदर में अफेर है फिर सम्प्रेजन रहीता है Walter Skyler को टी के लिए पुछता है वो गहता है जिस रात तुम मुझे छोड़ कर गए उस रात जो टी तुमने मुझे पिलाई थी यह वही टी है फ्रेज़ राइ में हम उसी सीन को देखता है Skyler Walter को टी पिला रही थी Walter टी को पी लेता उसे पहले ही Skyler ने उसे रोक लिया इसके बाद वहां से चली गई थी अब प्रेज़न में Walter कहता है कि उस टी को मैंने लेक में डाल दिया था अगले दिन उस लेक के सब फिशिश मर गए यानि कि Skyler Walter को पॉईजन कर रही थी अब जोटी Walter ने Skyler को आफर की है Skyler भी वो पी लेती है Walter अब Skyler से बुचता है हमारे शादी के एक दिन पहले क्या तुम मुझे सच-चुश में मारना चाहती थी Skyler के सालेंस से उसे पता चल जाता है कि सच था अगला क्वेशन हो पुचता है क्या तुम्हारा मेरे ब्रदर के साथ अफेर था Skyler हमेशा बहुत सारी बाती करती है पर अब वो साइलेंट है तो Walter कहता है कुमारी खामोशी से मुझे पता चल गया Walter हम से कहता है यह Frank बहुत ही cool था पर उसके पास पैसो का management नहीं था हमारे फादर हमारे लिए बहुत सारे पैसे छोड़ कर गए थे मैंने मेरे पैसो को conserve करकर रखा पर फ्रैंक अजिब सी investment करता रहा फाइनली फ्रैंक के पास रहने के लिए भी जगा नहीं थी जिवचे से वो Walter के पास आया हुआ था वो Skyler से कहता है मेरे ब्रदर के साथ तुम्हारा affair हुआ अगर तुम दोनों के पास पैसे होते है तुम जल्दी से भाग जाते है पैसो के लिए ही तुमने मुझे मारने की कोशिश की थी एक्च्वल में Skyler ने Walter का एक स्टैम्प लिया इस स्टैम्प से उसने एक बड़ा लोन ली लिया था Walter कुछ करे ना इसलिए उसे वो मारना चाहती थी पैसे लेकर वो और Frank भाग जाने वाले थे ये उसका प्लैन सकसेस हो भी जाता पर Frank ने उसके साथ आने के लिए मना कर दिया अब रेजन में Walter Skyler से बुच्छता है तो मुझे मारने वाली थी कि मेरे ब्रेदर को ये पता था Skyler इस पर कुछ भी बोल नी रही Walter के पास एक टेप है जो उसके ब्रेदर ने मरने से पहले Walter को दी थी इस टेप में Frank ने सब कुछ कनफेस किया था Walter इस टेप लेता है वो से डिस्ट्राइ कर डालता है वो Skyler से गहता है अगर तुम अब जोट भी बोलोगी तभी भी मुझे पता नहीं चलेगा वो अपने ब्रेदर से प्यार करता था तो उसके बारे में कुछ गलत सोचना नहीं चाता उसे अंदर ही अंदर पता है कि उसका प्रेदर भी इसमें इन्वाल्ड था क्योंकि जब Skyler चली के तभी एक दिन Frank ने खुद खुशी कर ली थे अभी अभी Walter ने Skyler को जो टी दी उसमें कोई भी poison नहीं था वो अभी भी Skyler से प्यार करता है उसे हट नहीं करना चाता जिस दिन Skyler उसे छोड़ कर गई थे उसी दिन Master ने उनके लिए डांस भी किया था आजरा भी Master फेस से उनके लिए डांस करते हैं अब इनकी meeting खतम हो गए जो भी चीज़े Walter को Skyler को पूछनी थी यह उसने पूछ डाली है अपने मन में जो भी था यह सब कहे डाला है जाते जाते Skyler उसे कहती है कि मैं बहुत ही sorry हूँ मैंने जो भी किया उस सब कुछ बहुत गलत था अब next day Skyler इस city से जा रही है पर Flynn अपना mind change कर लेता है वो इसी city में stable life जीना चाता था पर अपनी मनर को छोड़ नहीं चाकता यह गाड़ी में थे तो Skyler उसे कहती है यह मुझे लगता है कि तुम्हारे father अभी भी जिन्दा है इसका मतलब है Skyler को लगता है कि Flynn के father Walter है हमने मुवे में देखा था यह Walter ने Flynn को sword fight में हरा दिया Flynn एक अच्छा player है तो उसे पता चल गया यह Walter ही उसके father है वो भी कहता है कि मुझे भी ऐसा ही लगता है अब हमें actual reason पता चलता है Skyler Walter और Frank को छोड़ कर क्यों गई थे वो pregnant थे उसे पता नहीं था यह baby के father कोन है वो Walter को मारने वाली थे तो उसे पता नहीं था इसी वज़े से उसने उसे छोड़ दिया वो Walter Skyler से प्यार करता था तो इसी वज़े से उसने पैसे लेकर Skyler को जाने दिया राद में Walter को hotel से call आया hotel का मैनेजर करता है आपकी wife और बैटे का bill आपको pay करना है Skyler जिस hotel में रुकी थी उस सबका bill Walter को pay करना पड़ेगा पर अभी अभी Walter को पता चला कि Flynn उसका बैटा है यह पता चलने के बाद उसे अच्छा लगा Finally closure मिला उसके face पर एक smile थी यही इस movie का end हो जाता है यह बहुत एक अजीब एंट था और Walter को चो closure चाहिए था वो finally उसे मिल कया यह आपको यह वीडियो चलागा तो फ्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा यह बहुत सारे movies लेकर रात रहता है तो उम लीजी चानल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दवना ही मत भूलेगा